नमस्कार दोस्तों मैं हूं मिलन और हेल बॉक्स में आप सभी का स्वागत है अज फिर से आ गए नया वीडियो के साथ नया टॉपिक के साथ आज हम इस वीडियो में जानेंगे जो हम लोग मोबाइल में SIM कार्ड यूज करते हैं इसके SIM कार्ड या जो माइक्रो SIM कार्ड या नयानो SIM कार्ड होता है इसके SIM कार्ड के अंदर आसल में होता क्या है क्या से यह मोबाइल से जो हमारा data है या calling करते हैं तो नेट के साथ connect करते हैं तो इसको हम open करेंगे और इसके अंदर actual में होता क्या है और हम देखेंगे तो टोटल प्लास्टिक का सील होता है waterproof सील तो इसको open करना ऐसे possible नहीं है तो इसके लिए इसमें आग लगाना होगा इसको जालाना होगा तब ही यह open हो पाएगा तो इसके लिए मैंने एक candle ले लिया है और candle में आग लगाते हैं उसके बाद इसको open करेंगे तो candle जल चुका है और इसको हाथ से पकड़ना मुस्किल है तो मैंने इसका इसका इस्तेमाल करेंगे तो अब इसको जो मेरा micro sim card है उसको सेब से पहले इसमें जलाएंगे देखे प्लास्टिक जो है प्लास्टिक में आग लग चुका है टोटल देखे कितना आग और धुवा निकल रहा है तो प्लास्टिक जो है वो आलाग हो चुका है सायद तो इसको मैं अभी और भी थोड़ा जला लेता हूँ लगा है कि टीशे निकल रहा है जैसे मतलब कोई कि विल्डिंग में अग लग एक यह और इसमें आग लगने पर बहुत तरह घंद्ध भी निकल रहा बहुत बैड कि 상황 इस में लिए कुछ तो इसको अभी थोड़ा दिर ठंडा होने दिना हो जायेगा तो इसको इसको अभी देखेंगे इसके अंदर में क्या आई देखें पूरा काला हो गए एक दम इसको अभी थोड़ा सा ओवास करना पड़ेगा तब भी देख पाएंगे और देख सकते हैं अभी यह ठंडा हो चुका है तो इसको हम इसको निकल लेते हैं प्लास्टिक को यह देखे प्लास्टिक पार्ट है इसका कोई काम नहीं होता है सिल्ध कार्ड के अंदर और यह जो में पार्ट है देखे यहां पर कुछ सार्कित था टूट गया है जलने के बज़े से भीए थोड़ा सा प्लेट था कुछ को पर कीसब को देख सकते हैंएप और इसको निकल देता हूं और यहां पर देखिए मैंन सार्कित यह यह नंपर आपको दीख रहा है सिसमें इसमें कुछ जूट के जैसे लग रहा है इसमें त्रेड निकल रहा है जैसे जूट या सिल के तरह देखिए थ्रेड यहां पर लग रहा है यह ओएर नहीं है और इसके आंदर यह बाला पॉर्ट्शन में कुछ सार्किट था जो थोड़ा जैल चुका एकदम तो इसको भी हम निकाल लते हैं देख सकते हैं यहाँ पर इसके अंदर ही थार्किट था और यहाँ पर एक कुछ ऐसा पॉइंट दिख रहा है तो यहाँ पर सार्किट जो था हो तो हमको समझ में आया कोपर का या दूसरे मेटल का था लेकिन यहाँ पर जो थ्रेड है आप देख सकते हैं आपर थ्रेड का एक जाली है तो यह थ्रेड देने का मतलब हमको समझ में आया जो सायद जूट का या सिल्क हो सकता है और यह जो thread है सायद यह fireproof भी है मतलब मैंने आग में जलाया तो तब भी इसमें आग नहीं लगाया देखिए यह wire नहीं है यह silk जैसे लग रहा है कुछ तो ऐसा ही है sim card का अंदर का तजबिर तो इस तरीके का और भी helpful वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe लेकर रखिए वीडियो को like कीजिए और जादस जादस share कीजिए thanks for watching this video